यानी हम योग दर्शन के पहले पाद के चौबीसवें सूत्र का स्वाध्याय कर रहे थे। उसके भाष्य का भी कुछ अंश हमने पढ़ लिया था। आज हम अवशिष्ट भाष्य को पूरा पढ़ेंगे। हमने पिछली कक्षा में देखा कि ईश्वर क्लेश, जो अविद्या, अस्मिता, राग, द्वेष और अभिनिवेश हैं, कर्म, उन क्लेशों के कारण होने वाले कर्म, अच्छे या बुरे, कुशल या अकुशल, उन कर्मों का विपाक अर्थात फल और पुनः क्लेशों के कारण, कर्म के कारण या विपाक के कारण बनने वाले संस्कार, इनसे अपरामृष्ट है अर्थात अलग है, अछूता है, उस विशेष पुरुष को हम ईश्वर कहते हैं। व्यास भाष्य में इस पूरी बात को बहुत अच्छे से समझा करके कहा कि क्योंकि क्लेश, कर्म, उनका फल और उनके संस्कार, ये चारों रहते तो मन में है या चित्त में है, लेकिन मन में रहते हुए भी ये पुरुष अर्थात आत्मा में कहे जाते हैं। क्यों? क्योंकि वही इनके फल का भोगने वाला होता है, क्योंकि वही अंतिम निर्णय लेने वाला होता है। जिस तरह से जय और पराजय योद्धाओं के बीच होती है, न कि मुख्य राजा में, लेकिन फिर भी जय और पराजय स्वामी की ही कही जाती है। क्यों? क्योंकि अंतिम निर्णय लेने का अधिकार उसी स्वामी, उसी राजा का है। इसलिए उस हार या जीत का भोग भी वही राजा या स्वामी करेगा। ठीक इसी प्रकार से, क्योंकि निर्णय आत्मा लेती है, पुरुष लेता है, इसलिए वही इनका फल भी भोगेगा और वही ईश्वर है। फिर हमने देखा, अगर क्लेश, कर्म, विपाक और उनके संस्कार, आशय, इनसे रहित पुरुष को ईश्वर कहते हैं, तो जिन लोगों ने कैवल्य को प्राप्त कर लिया है, ऐसे बहुत सारे लोग हैं और कैवल्य को प्राप्त कर लिया है, अर्थात वो क्लेश, कर्म, विपाक और आशय से अलग हैं, तभी तो वो केवली कहे जाते हैं। तो क्या वो ईश्वर हैं? क्योंकि उनमें भी क्लेश, कर्म, विपाक और आशय नहीं है। तो सवाल तो उठता है, हो सकता है वो ईश्वर हो।
क्योंकि उन्होंने तीन तरह के बंधनों को तोड़ करके कैवल्य को पाया है। और वो बंधन तीन तरह के कौन से हो सकते हैं? वो दुखों के बंधन हो सकते हैं तीन प्रकार के। वो तीन प्रकार का प्रकृति का जो गुण है, सत्व, रजस, तमस, उसका जो बंधन है, उन बंधनों को भी तोड़ करके कैवल्य को प्राप्त किया है उन्होंने। लेकिन कुल मिला के कभी तो वो बंधन में थे, लेकिन यहाँ पर कह रहे हैं कि जो न कभी बंधन में था, न कभी बंधन में आएगा, उसे ईश्वर कहा जा रहा है। इसलिए ये लोग तो कभी बंधन में थे, ये ईश्वर नहीं हो सकते। ठीक उसी तरह से जो लोग मुक्त हो चुके हैं, मोक्ष में जा चुके हैं, वो पहले बंधन में थे, इसलिए वो भी ईश्वर नहीं है। और जो प्रकृति लीन है, यानी कि अभी तो उनको एक विशेष स्थिति मिल गई है, लेकिन हो सकता है वो दोबारा से इसी संसार के भोग में आ जाएँ, तो उनको बाद में फिर बंधन या भोग मिलेगा, वो भी ईश्वर नहीं हो सकते। इसलिए जो सदैव मुक्त है वही सदैव ईश्वर है। यहाँ तक हमने पढ़ लिया था, अब हम इसके आगे बढ़ते हैं। इसके आगे महर्षि वेदव्यास जी ईश्वर के बारे में समझाते हैं और समझाते हुए लिखते हैं, यो असौ प्रकृष्ट सत्व उपादानात् ईश्वरस्य शाश्वतिकः उत्कर्षः सकिम सनिमित्त आहोस्वित निर्निमित्त इति। एक प्रश्न वेदव्यास जी ने स्वयं खड़ा किया और वो प्रश्न क्या है कि आपने ईश्वर का इतना गुणगान किया, आपने कहा कभी बंधन में नहीं आएगा भगवान, न कभी बंधन में था, और जो कभी बंधन में नहीं आएगा, बंधन में कभी नहीं था, इसका मतलब भगवान के पास कुछ विशेष संपत्ति है। क्योंकि हम मनुष्यों में तो भाग दौड़ ही इसके कारण हो रही है कि हम बंधनों से छूटें। पूरा योग दर्शन है ही इस विषय पर कि किसी तरह से ये बंधन हमसे छूटें। अभी हम शरीर में हैं तो बंधन में हैं, और ये बंधन ही तो हमारे दुख का कारण है, और हम चाहते हैं कि ये बंधन हमसे छूट जाए। भगवान बंधन में ही नहीं है, वो तो बड़ा महान है, इसलिए वो तो सदैव सुखी ही सुखी रहता होगा। ऐसा हमारे मन में प्रश्न आ सकता है। लेकिन वो जो भगवान का ये जो संपत्ति है, भगवान का ये जो सुख है, कैसे मान लें हम?
किसने बताया आपसे कि भगवान ऐसा है और वो कभी बंधन में नहीं आता, हम ठहरे बंधन में ही रहने वाले? तो प्रश्न किया, यो असौ प्रकृष्ट सत्व उपादानात ईश्वरस्य शाश्वतिक उत्कर्ष। यो असौ, जो यह प्रकृष्ट प्रकृष्ट माने सबसे ऊंचा, जिससे ऊंचा और कोई नहीं हो सकता। ये जो प्रकृष्ट सत्व उपादानात, सत्व के कारण ईश्वरस्य शाश्वतिक उत्कर्ष, ईश्वर का जो शाश्वतिक उत्कर्ष है, सदैव रहने वाला उत्कर्ष है। प्रश्न किया, जो यह प्रकृष्ट के प्रकृष्ट सत्व के कारण से, प्रकृष्ट माने सबसे ऊंचे, सत्व माने कहते हैं बिना किसी मल, बिना किसी गंदगी के कारण से, जो ईश्वर का शाश्वतिक उत्कर्ष है, सदैव रहने वाला जो उत्कर्ष है उसका, उत्कर्ष अर्थात ऊंची स्थिति, उत्कर्ष अर्थात ऊंचा कोई पद, उत्कर्ष माने उसकी सबसे अच्छी स्थिति। अब हमारी स्थिति थोड़ी अच्छी है, हमारे पास उत्कर्ष थोड़ा ही है, हम तो उत्कर्ष पाना चाह रहे हैं, हम तो आनंद पाना चाह रहे हैं, और हमारे आनंद में बाधा क्या है? तो हमारे चित्त की मलिनताएं ही हमारे इस मार्ग में बाधा हैं कि हम अपने अंतिम उत्कर्ष को प्राप्त कर सकें। उत्कर्ष माने ऊंचाई को प्राप्त कर सकें, उत्कर्ष माने मोक्ष को प्राप्त कर सकें, आनंद को प्राप्त कर सकें। इस उत्कर्ष को प्राप्त करने के लिए हमें अपने भीतर की मलिनताएं यानी कि रज और तमस, इन गुणों को हटाना होगा और हमें सत्व में आना पड़ेगा। और ध्यान दीजिए, यहां इस समय सत्व रजस तमस से मेरा अर्थ प्रकृति के तीन गुण सत्व रजस तमस नहीं है। यहां सत्व रजस तमस का जो अर्थ पहले वृत्तियों के प्रसंग में महर्षि वेदव्यास जी ने बताया था, सत्व अर्थात ज्ञान, सत्व अर्थात प्रकाश, सत्व अर्थात मलिनता, गंदगी रहित स्थिति। तो ये जो मलिनता और गंदगी रहित स्थिति है, हमें इसे पाना पड़ेगा और तब जाकर के हमें उत्कर्ष मिलेगा, यानी कि ऊंचाई मिलेगी, यानी कि मोक्ष आनंद मिलेगा। लेकिन ईश्वर का यह उत्कर्ष एक तो शाश्वतिक है। शाश्वतिक माने सदैव रहने वाला, क्योंकि ऊपर क्या बताया कि कुछ लोग ऐसे हैं जिन्हें ये मोक्ष मिलता है, अर्थात जो लोग मोक्ष में चले गए वो क्लेश, कर्म, विपाक और उनके संस्कारों से बंधे हुए नहीं हैं। और जो लोग प्रकृति लीन हैं उनमें यह संभावना है कि वो दोबारा से क्लेश, कर्म, विपाक और आशय में आएँगे। भगवान न तो कभी बंधनों में आया था, क्लेश, कर्म, विपाक, आशय से प्रभावित हुआ था और न कभी होगा। तो भगवान का यह उत्कर्ष शाश्वतिक है, यानी कि सदैव रहने वाला है, समय की सीमा नहीं है इसमें कोई। लेकिन ये जो शाश्वतिक उत्कर्ष है ये मिला कैसे उसको, यानी कि क्यों है उसके कारण? तो कह रहे हैं प्रकृष्ट सत्व उपादान के कारण, यानी कि सत्व की जो सबसे ऊँची स्थिति है, शुद्धता की जो सबसे अंतिम स्थिति है, उसके उपादानात अर्थात उसके कारण से, उसकी वजह से, सत्व की प्रकृष्ट स्थिति के कारण, सत्व मैंने जैसे आपको बताया विशुद्धता, हम लोग विशुद्ध नहीं रह पाते, हम लोग क्लेशों से प्रभावित रहते हैं, हम लोग कर्म के बंधन में आते हैं, हम लोग कर्म के कारण जो फल मिलता है उसके बंधन में आते हैं, विपाक जिसे हम कहते हैं। हम लोग क्लेश, कर्म और विपाक के कारण जो संस्कार बनते हैं उसके भी बंधन में आते हैं। तो हम तो साफ सुथरे नहीं हैं, हम तो विशुद्ध नहीं हैं। आत्मा सत्व की प्रकृष्ट स्थिति में है, शुद्धता की ऊँची स्थिति में है, उसमें कभी कोई गंदगी, कभी कोई न्यूनता नहीं आती, और इस कारण से ईश्वर का उत्कर्ष शाश्वतिक है। यानी ईश्वर का जो आनंद है, ईश्वर का जो सुख है, वही तो उसका उत्कर्ष है। यानी कि जहाँ हम जाना चाहते हैं, जिस आनंद को पाना चाहते हैं, उस आनंद में भगवान पहले ही बैठा है। ऋषि dayanand कहते हैं ईश्वर आनंद स्वरूप है, तो वो तो पहले से ही ऊंचाई पर बैठा है, उत्कर्ष पर बैठा है, और वो उत्कर्ष उसका सदैव शाश्वतिक है। मिला क्यों? क्योंकि वो शुद्धता है उसके पास में, मलिनता नहीं है, यानी कि सत्व प्रकृष्ट सत्व उसके पास है, तो प्रकृष्ट सत्व के कारण मिलता है उत्कर्ष, और वह उत्कर्ष रहता है शाश्वतिक, यानी कि सदैव। लेकिन अब प्रश्न है, सकिम सनिमित्तः आहोस्वित निर्निमित्त इति। वह जो ईश्वर का शाश्वतिक उत्कर्ष है, ऊँची स्थिति है, पहले से ही आनंद मिला हुआ है उसे, वो आनंद में ही रहता है, क्या वह सनिमित्त अर्थात उसका कोई प्रमाण है आपके पास? आहोस्वित निर्निमित्त, आप यूँ ही बोल रहे हो या उसके लिए आपके पास कोई प्रमाण भी है कि हाँ साहब ये प्रमाण मेरे पास है, देखो ये निमित्त मेरे पास है, निमित्त माने प्रमाण। तो सकिम सनिमित्त, क्या वो निमित्त सहित है? क्या वो प्रमाण सहित बात है आपकी? आहोस्वित निर्निमित्त इति, आहोस्वित माने या फिर निर्निमित्त, बिना किसी कारण के, बिना किसी प्रमाण के आप ये बात बोल रहे हो। प्रश्न दोबारा दोहरा देता हूँ। आपने अभी अभी बताया कि भगवान न तो कभी बंधनों में था न कभी बंधनों में होगा। इसका मतलब भगवान पहले ही उत्कृष्ट स्थिति में है, उसकी ये उत्कृष्ट स्थिति सदैव रहती है और अगर उसकी ये ऊँची स्थिति है तो वो विशुद्ध भी होगा। तो इसके पीछे आपके पास क्या कोई प्रमाण है? किम सनिमित्त, क्या निमित्त सहित बात बोल रहे हैं आप, प्रमाण सहित बात बोल रहे हैं? आहोस्वित या फिर निर्निमित्त, बिना प्रमाण के आप ये बात बोल रहे हैं? महर्षि वेदव्यास जी इसका उत्तर देते हुए कहते हैं, तस्य शास्त्रम निमित्तम। मैं बिना प्रमाण के बात नहीं कर रहा हूँ। तस्य मेरी इस बात का, तस्य माने उसका, उस बात का, ईश्वर की उस स्थिति का, ईश्वर के उस उत्कर्ष का, शास्त्रम प्रमाणम, शास्त्र प्रमाण है। शास्त्र माने ईश्वर का दिया हुआ वेद ज्ञान, जो शास्त्रों की जड़ है, वो उसका प्रमाण है। शास्त्र यानी कि व्यवस्था, ईश्वर की सृष्टि और सृष्टि की व्यवस्था, ये इस बात में प्रमाण है। भगवान सबसे ऊँची स्थिति में है, इसलिए उसने इस संसार को बनाया, बना करके वेदों का ज्ञान दिया। तो मेरे पास प्रमाण है, वेद का प्रमाण है। वेद कहता है कि ईश्वर ऐसा है, और मंत्र भी आता है। मंत्र कहता है सपर्यगात शुक्रम अकायम अव्रणम अस्नाविरम शुद्धम अपापविद्धम। अब सोचिए भगवान में क्या-क्या नहीं है और क्या-क्या है। सपर्यगात, वो पहले से ही सृष्टि के अंदर और बाहर पहुँचा हुआ है।
सपर्यगात शुक्रम, वो शुद्ध है। अब वही बात तो देखो वेद मंत्र कह रहा है, जो बात हमें महर्षि वेदव्यास जी ने समझाई कि शुद्धता है उसके भीतर, तभी तो वो बंधनों में नहीं आता। जब शुद्ध है तभी तो अकायम शरीर के बंधन में नहीं है वो, और इसलिए उसे पाप पुण्यों का कोई फर्क भी नहीं पड़ रहा, वो करता ही नहीं है पाप पुण्य। अकायम अव्रणम, उसे घाव भी नहीं होते, यानी कि उसे दुख कष्ट भी नहीं होता। अव्रणम अस्नाविरम, नसनाड़ियां नहीं है उसमें। शुद्धम शुद्ध है, अपाप विद्धम, पाप से कभी नहीं घिरता। कवि ही मनीषी परिभू स्वयंभू, वो कवि है, अर्थात सब जगत को जानने वाला है। मनीषी, मनन चिंतन, उसके पास सारे विचार पहले से मौजूद हैं, उपस्थित हैं। परिभूहु, परिभूहु अर्थात इस संसार में जो बुरे लोग हैं उनका पराभव करने वाला है, या फिर स्वयं उत्पन्न होने वाला है। परिभू स्वयंभू, स्वयंभू स्वयं उत्पन्न होने वाला है, और इस संसार के निर्माण को जैसे सदैव से करता हुआ आ रहा है वैसे ही संसार का निर्माण करता है। अब वही की वही पहचान जो योग दर्शन में महर्षि वेदव्यास जी हमें बताना चाहते हैं वो लिखी है वेद के मंत्र में। इसीलिए कहा शास्त्रम तस्य प्रमाणम, मेरी बात का प्रमाण वेद में लिखा है कि भगवान ऐसा है। लेकिन फिर प्रश्न उठाया जाता है, कहा शास्त्रम पुनः किम निमित्तम, ये जो शास्त्र की बात आप कर रहे हैं, वेद की बात आप कर रहे हैं, इसमें क्या प्रमाण है? वो क्या प्रामाणिक है? मैं कैसे मान लूं वेद प्रामाणिक है? वेद में लिखी हर बात प्रामाणिक है। भाई आपसे मैंने पूछा कि भगवान ईश्वर का उत्कर्ष, ऊंची स्थिति सदैव रहती है, क्यों? क्योंकि सत्व उपादान है उसके पास, सत्व का कारण है, यानी कि शुद्धता इसका कारण है। क्यों मानूं? तो आपने कहा वेद में लिखा है इसलिए मानो, शास्त्र इसका प्रमाण है। लेकिन सवाल तो यह है कि वेद प्रमाण है, मैं ये कैसे मान लूं? शास्त्रम पुनः किम निमित्तम, वेद के पीछे क्या प्रमाण है? तो उत्तर आता है प्रकृष्ट सत्व निमित्तम। क्योंकि जो शुद्धता है ना, सत्व अर्थात शुद्धता, उस शुद्धता की जो प्रकृष्ट सबसे ऊंची स्थिति है वही वेद का भी प्रमाण है। अर्थात वेद प्रामाणिक क्यों? क्योंकि वेद में किसी प्रकार की गंदगी, मिलावट, अशुद्धता नहीं है।
वेद भी प्रकृष्ट सत्व वाला है। जैसे इतिहास की पुस्तकों में कोई ना कोई कमी होती है, न्यूनता होती है। आज की विज्ञान की पुस्तकों में कोई ना कोई न्यूनता है, इसलिए हर कुछ दिन बाद एक नया शोध आता है जो कहते हैं जी पहले बात जो हमने बात कही थी, हमने अभी पिछले दिनों आपको शोध करके बताया था, शराब पीने से शरीर स्वस्थ रहता है, लेकिन ये बात गलत है, इसके साइड इफेक्ट भी होते हैं, इससे लत भी लगती है और हमने ऐसा पाया है कि व्यक्ति इससे बाहर नहीं निकल पाता, तो इसलिए वो शोध गलत था। कॉफी पीने से नींद नहीं आती, हमने एक शोध बताया था, लेकिन वो अधूरा शोध था। ठीक है, नींद तो नहीं आती, लेकिन बाकी शरीर के ऑर्गन तो खराब होते हैं, बहुत अधिक कॉफी पीते हैं जो लोग। तो ऐसे बहुत सारे शोध हमें लगातार मिलते रहते हैं जिसमें अपनी पहली ही बात को खंडित कर रहे हैं, बदलाव कर रहे हैं, यानी कि अभी पूर्णतया से विशुद्ध स्थिति नहीं है इन पुस्तकों में। लेकिन वेद की पुस्तकों में कोई न्यूनता, कोई मलिनता दिखाई ही नहीं देती, क्योंकि वेद में प्रकृष्ट सत्व है, विशुद्धता है, किसी तरह का कोई इतिहास नहीं है, किसी व्यक्ति के बारे में नहीं लिखा, केवल और केवल सृष्टि में कैसे जीना है, सृष्टि का उपयोग कैसे करना है, ये लिखा है। तो इसलिए जो मैं कह रहा हूं ना कि वेद प्रामाणिक है, वो इसलिए उसका जो निमित्त है, उसका जो कारण है, उसका जो प्रमाण है, वो है प्रकृष्ट सत्व, उसका विशुद्ध होना, ईश्वर का विशुद्ध होना, क्योंकि ईश्वर ने वो वेद हमें दिए हैं और क्योंकि ईश्वर ने हमें वेद दिए हैं तो वेद तो प्रामाणिक है। अब आप लोगों के मन में एक प्रश्न उभरा होगा स्वाभाविक, कहा गया भगवान ऐसा है क्यों मान लें? तो बोले वेद में लिखा है। और वेद क्यों प्रामाणिक है? क्योंकि वो विशुद्ध ईश्वर से हमें मिला है। ये तो ऐसा ही हो गया कि भाई तुम्हारी बात क्यों मान लें? तो बोले चाहे तो मेरे मित्र से पूछ लो। अरे लेकिन तुम्हारे मित्र की बात क्यों मान लें कि वो सही कह रहा है? तो बोले मुझसे पूछ लो, मैं सही हूं मित्र बताएगा, मित्र सही हूं मैं बताऊंगा, ये बढ़िया है। आपस में मिल बांट करके और दोनों ने तय कर लिया, तुम्हारी बात को ये सिद्ध करेगा, साबित करेगा, इसके लिए तुम गवाही दे देना, ये तुम्हारे लिए गवाही दे देगा, ये भी कोई बात हुई क्या? लेकिन यही तो मूल बात है। इसीलिए महर्षि दयानन्द सरस्वती जी एक वाक्य बोलते हैं और वो कहते हैं वेद और ईश्वर स्वतः प्रमाण है। वेद की प्रामाणिकता जानने के लिए किसी और पुस्तक का सहारा लेने की आवश्यकता नहीं है, ली ही नहीं जा सकती।
कैसे ले सकते हैं हम किसी और का सहारा? क्योंकि वेद से पहले और कोई पुस्तक ही हमारे पास नहीं है। हम कैसे किसी और पुस्तक के आधार पर यह जान सकते हैं कि वेद में जो लिखा है वो सही है या नहीं? क्योंकि वेद के अतिरिक्त कोई पुस्तक ऐसी नहीं है जो मनुष्य ने न लिखी हो। हर पुस्तक मनुष्य ने लिखी है। मनुष्य में कमी है, यानी कि सत्व की प्रकृष्ट स्थिति नहीं है, शुद्धता की ऊँची स्थिति नहीं है, और जो सत्व की प्रकृष्ट स्थिति में नहीं है, उसके द्वारा लिखी गई पुस्तक वेद को कैसे माप सकती है, वेद को कैसे तोल सकती है या समझा सकती है। इसलिए वेद को तो हमें यह स्वीकार करना ही पड़ेगा कि वेद स्वतः प्रमाण है। और वेद क्यों प्रामाणिक है? क्योंकि वो प्रकृष्ट सत्व वाले ईश्वर से मिला है। यानी भगवान ने वेद दिए हैं हमें, भगवान में कोई कमी नहीं तो वेद में कैसे हो सकती है? अब आगे इसी से संबंधित एक और बात महर्षि वेदव्यास जी कहते हैं। कहते हैं एतयो हो इन दोनों का। कौन दोनों का? अरे दो चीज़ें हैं जो ईश्वर में रहती हैं। एक तो प्रकृष्ट सत्व, शुद्धता की अंतिम स्थिति, यानी कि जिसमें मलिनता, गंदगी का इतना कण भी ना हो, ऐसी स्थिति जिसे हम प्रकृष्ट सत्व कहते हैं। और उस प्रकृष्ट सत्व के कारण ईश्वर का उत्कर्ष, ईश्वर की सदैव ऊँची स्थिति में रहना, ईश्वर का सदैव क्लेश, कर्म, विपाक और उनके संस्कारों से अलग रहना, बंधनों से अलग रहना, सदैव आनंद में रहना, ये भगवान की ऊँची स्थिति है ना, यही तो भगवान का उत्कर्ष है। तो एतयो हो इन दो चीज़ों का, पहला भगवान का उत्कर्ष, दूसरा शास्त्र यानी कि वेद। मैं सरल शब्दों में कहूँ तो ईश्वर का ज्ञान। ज्ञान मतलब शास्त्र, ज्ञान मतलब वेद। तो ज्ञान ले लीजिए यहाँ, ईश्वर का ज्ञान और ईश्वर का उत्कर्ष, यानी कि शास्त्र और उत्कर्ष। भगवान के का ज्ञान, शास्त्र, वेद और भगवान का उत्कर्ष, सदैव आनंद में रहना, ये ऊँची स्थिति, ये दोनों शास्त्र उत्कर्षयो हो, इन शास्त्र और उत्कर्ष का ईश्वर सत्वे वर्तमानयो हो। ईश्वर सत्व यानी ईश्वर नाम की जो सत्ता है उसमें वर्तमान यो हो, उसमें वर्तमान है ये दोनों के दोनों। कौन दोनों? फिर दोबारा दोहरा देता हूँ।
यानी कि शास्त्र अर्थात वेद, वो भी भगवान में है। और आनंद रूप स्थिति, ऊँची स्थिति यानी कि उत्कर्ष जैसी स्थिति, वो भी भगवान में है। तो वेद, शास्त्र और उत्कर्ष, ये दोनों जो कि ईश्वर सत्व में है, भगवान में दोनों गुण है, इन दोनों का अनादि संबंध अनादि संबंध है परस्पर। यानी कोई ये सवाल पूछे कि वेद सबसे पहले कब बना, ऐसा नहीं प्रश्न हो सकता। ठीक है, पुस्तकों के रूप में अलग बात है कि हमें कब प्रिंट होकर के मिला या चार ऋषियों के माध्यम से हम तक कब आया, पर वेद उससे पहले था ही नहीं, ऐसा थोड़ा ही है। ईश्वर का ज्ञान तो सदैव से है। तो ईश्वर के भीतर रहने वाला ज्ञान और ईश्वर के भीतर रहने वाली उत्कृष्ट स्थिति, आनंद की स्थिति, ये दोनों का दोनों आपस में अनंत काल से, अनादि काल से आपस में जुड़े हुए हैं। इनका संबंध है। कैसे संबंध है? ये दोनों एक दूसरे पर आश्रित हैं। क्यों आश्रित हैं? क्योंकि ईश्वर सब कुछ जानता है। क्योंकि ईश्वर ने हमें वो जानकारी दी है, वेद हमें दिए तो वेद ईश्वर के भीतर हैं। इसलिए जब ईश्वर के दिए वेद बताते हैं कि ईश्वर सबसे ऊँचा है, ईश्वर के पास उत्कर्ष है, और जिस ईश्वर के पास उत्कर्ष है उस ईश्वर का ज्ञान तो प्रामाणिक होगा ही होगा। तो भगवान का ज्ञान और भगवान की ऊँची स्थिति, ये दोनों आपस में जुड़े हुए हैं। दरअसल भगवान सब कुछ जानता है, इसीलिए वो उत्कर्ष में है। प्रश्न तो यही है ना। अच्छा, सोच करके देखिए, हम लोग मुक्ति के लिए प्रयास कर रहे हैं, खूब भाग दौड़ हमारी चल रही है। सांख्य दर्शन भी कहता है, योग दर्शन भी कहता है कि ज्ञान से ही मुक्ति होगी। तो सोचिए, ज्ञान और वेद क्या दोनों अलग-अलग चीजें हैं? नहीं। अरे वेद ही तो ज्ञान है, ज्ञान ही तो वेद है। वेद और है क्या सिवाय जानकारी के? और कुछ तो नहीं है। जानकारी ही तो वेद है। ईश्वर ने वेद के रूप में हमें दिया क्या? किताबें, कागज, गत्ता दिया क्या? अरे जानकारी ही तो दी है। अगर जानकारी से मुक्ति मिलती है और भगवान सदैव मुक्त है, तीनों बंधनों से ऊपर लिखा हुआ है, ऊपर स्पष्ट शब्दों में लिखा हुआ है कि सतु सदैव मुक्त है, भगवान सदैव मुक्त है। क्यों मुक्त है? क्योंकि भगवान पूर्ण ज्ञानवान है। भगवान को कभी कोई अविद्या घेरती ही नहीं है, इसलिए वो सदैव मुक्त है। और लिखा सदैव ईश्वर है, इसलिए उसका ऐश्वर्य इसलिए उसका उत्कर्ष, आनंद की स्थिति, वो भी सदैव है। तो ये जो शास्त्र है अर्थात वेद है, और ये जो भगवान की ऊँची स्थिति है, अरे ये दोनों आपस में जुड़े हुए हैं। भगवान के अंदर वेद हैं क्योंकि वो सब जानता है, तभी तो वो मुक्त है, तभी तो वो ऊँची स्थिति में है। तो इन दोनों का अनादि संबंध है, ये सदैव से आपस में जुड़े हुए हैं। कभी वेद बना था या भगवान कभी पहले बंधन में था, अब धीरे धीरे बंधनों से छूट करके निर्बंध की स्थिति में आया, उत्कर्ष की स्थिति में आया, ऐसा नहीं है। अनादि, पता नहीं कब से शुरू है। भगवान स्वयं भी नहीं जानता क्योंकि कभी शुरुआत, कभी प्रारंभ इनका हुआ ही नहीं। आगे कह रहे हैं एतस्मात्, इस कारण से, एतद् भवति सदैव ईश्वर सदैव मुक्तः। इस कारण से एतत् माने यह, यह ईश्वर, भवति माने होता है, सदैव ईश्वर। इसलिए जिस पुरुष विशेष के ऊपर चर्चा है वो पुरुष भवति होने पर, इसलिए ऐसा होने पर, कैसा होने पर, पूर्ण ज्ञानवान होने पर, किसी कमी के न रहने पर वो सदैव ही ईश्वर है। अर्थात अर्थात उसमें ऐश्वर्य और आनंद की स्थिति सदैव है और सदैव मुक्त है। वो सदैव दुखों से, कर्म से, कर्मों के फल से, संस्कारों से, क्लेशों से सदैव मुक्त है। तच्च तस्य ऐश्वर्यम साम्यातिशय विनिर्मुक्तम। और भगवान के पास जो ऐश्वर्य है ना, भगवान के पास जो संपत्ति है ना, आनंद रूपी संपत्ति, वो संपत्ति कोई सोने चांदी की संपत्ति नहीं है, वो संपत्ति आनंद रूपी संपत्ति है, वो ऊँची स्थिति वाली संपत्ति है। तो कह रहे हैं वो जो उसका ऐश्वर्य है वो साम्यातिशय विनिर्मुक्तम, साम्य और अतिशय से रहित है। साम्य माने समानता और अतिशय माने अधिकता। यानी भगवान के पास जो ऐश्वर्य है, भगवान के पास जो सुख और आनंद है, उसकी साम्यता नहीं है किसी से, तुलना नहीं है, उसके जैसा और कोई है ही नहीं, उसके जैसी स्थिति और किसी की है ही नहीं। और हम मनुष्यों की अगर उसके जैसी स्थिति होती तो निश्चित रूप में वो भी भगवान ही होता। लेकिन हम मनुष्य, हम पुरुषों की भगवान जैसी स्थिति नहीं है, ऐश्वर्य हमारे पास नहीं है उस जैसा, उसके साम्य, साम्य कहते हैं समान, उसके बराबर भगवान का जो ऐश्वर्य है।
वो ऐश्वर्य साम्य विनिर्मुक्तम, समानता से रहित है, उसके जैसा ऐश्वर्य किसी के पास नहीं, वो अकेला है, आनंद में बैठा है। आनंदित तो हम भी हो सकते हैं, अगर थोड़ा प्रयास करेंगे तो, मेहनत करेंगे तो, लेकिन उसके लिए हमें पुरुषार्थ करके जाना पड़ेगा। और इससे यह भी पता चलता है कि आज तो कम से कम हम बंधन में हैं, आज तो हम दुख में पड़े हैं, लेकिन भगवान पहले से ही ऐश्वर्य में है, तो उसके समान किसी के पास ऐश्वर्य आनंद नहीं है। और साथ ही साथ अतिशय भी नहीं है। अरे जब समान नहीं है तो भगवान से अधिक कोई हो सकता है, ये तो प्रश्न ही नहीं बनता। अतिशय यानी कि उससे अधिक कोई हो, किसी के पास ऐश्वर्य हो, ये तो प्रश्न ही उत्पन्न नहीं होता। न तो भगवान के साम्य में कोई है, न ईश्वर के अतिशय में कोई है, यानी कि उससे अधिक कोई है। इन दोनों से ही ईश्वर का ऐश्वर्य विनिर्मुक्त है, अलग है। न तावत ऐश्वर्यांतरेण तद अतिशय्यते। कह रहे हैं कि किसी के पास, ईश्वर के पास जो ऐश्वर्य है, उस ऐश्वर्य को किसी ने ओवरटेक कर लिया हो, उस ऐश्वर्य को किसी ने पार कर लिया हो, ऐसा तो नहीं है बिल्कुल भी। क्योंकि अगर कोई भी व्यक्ति उसके ऐश्वर्य से अधिक ऐश्वर्य वाला हो जाएगा, प्रश्न क्या है यहां पर? कह रहे हैं कि मान लीजिए अगर न तावत ऐश्वर्यांतरेण तद अतिशय्यते, हम ये मान लें कि भगवान से अधिक ऐश्वर्य भी किसी के पास है, तो इसका मतलब किसी मनुष्य ने उसके ऐश्वर्य को ओवरटेक कर दिया है, यानी कि उसके ऐश्वर्य से अतिशय हो गया है। पर ऐसा है नहीं। अच्छा, क्यों नहीं है ऐसा? क्यों हम माने कि ऐसा नहीं है? दरअसल ऐसा इसलिए नहीं है क्योंकि हम आत्माएं जिस सुख की तलाश में है ना, वो सुख भगवान के पास है, यानी कि ईश्वर के पास वो सुख है। और जब भगवान के पास सुख है, वो सुख हम आत्माओं को मिलना है, तो हम भगवान के सुख से ज्यादा कैसे हो सकते हैं? कभी नहीं हो सकते, क्योंकि सुख मिल ही हमें भगवान से रहा है, और जिससे हमें सुख मिल रहा है उससे ज्यादा सुखी हम कभी नहीं हो सकते, उससे अधिक आनंदित नहीं हो सकते। अरे जो व्यक्ति मुझे सैलरी दे रहा है, जो व्यक्ति मुझे वेतन दे रहा है, पैसे दे रहा है हर महीने नौकरी करने के, सेवा करने के, क्या मेरे पास कभी उससे ज्यादा पैसा हो सकता है? नहीं हो सकता, कभी नहीं हो सकता।
क्योंकि मेरे पास कम पैसा है तभी तो मैं उसके पास नौकरी कर रहा हूँ, क्योंकि उसके पास ज़्यादा पैसा है तभी तो वो मुझे वेतन दे रहा है। जिस दिन मेरे पास ज़्यादा पैसा हो जाएगा उस दिन मैं नौकरी करूँगा ही नहीं। और अगर मैं फिर भी नौकरी कर रहा हूँ, मुझे वेतन कहीं से मिल रहा है, इसका मतलब मेरे पास कम धन है, उसके पास अधिक धन है। इसलिए कह रहे हैं, न तावत ऐश्वर्यांतरण तद अतिशीयते। न तावत कभी भी ऐश्वर्यांतरेण, किसी और के ऐश्वर्य से ईश्वर का ऐश्वर्य कम नहीं हो सकता, अतिशय नहीं हो सकता किसी और का ऐश्वर्य भगवान के ऐश्वर्य की तुलना में, भगवान के आनंद की तुलना में और किसी का आनंद उससे अधिक नहीं हो सकता। भगवान का आनंद कभी ओवरटेक नहीं किया जा सकता, न अतिशय्यते। इसलिए यद एव अतिशय स्यात् तद एव तत् स्यात्। और मैं निश्चित कहता हूँ, वेद व्यास जी एक और बात कह रहे हैं, वेद व्यास जी कह रहे हैं मैं निश्चित बात यह कहता हूँ, अगर मान लीजिए कोई व्यक्ति किसी के पास ईश्वर से अतिशय, ईश्वर से अधिक सुख और ऐश्वर्य आ जाए, यदि उत्कर्ष, ईश्वर का जो उत्कर्ष बताया गया है, ईश्वर की जो ऊँची स्थिति बताई गई है, ईश्वर का जो बड़प्पन बताया गया है, अगर उससे भी बड़ा, उससे भी उत्कृष्ट, उससे भी अधिक आनंदित, संपन्नशील अगर कोई हो दुनिया में, मान लीजिए, यदेव अतिशय स्यात्, अगर कोई अधिक होगा भी तो तद एव तत्स्यात्, तो वो भगवान ही होगा। तद एव वही तत्स्यात्, वही भगवान हो। अगर मान लीजिए जिसे हम भगवान समझ रहे हैं, वेद व्यास जी बड़ा स्पष्ट कर दे रहे हैं, वो कह रहे हैं मान लीजिए जिसे हम भगवान समझ रहे हैं, क्योंकि हमें उसी में सबसे अधिक आनंद दिखाई दे रहा है, लेकिन अगर आने वाले भविष्य में हमें उससे भी अधिक संपन्न, उससे भी अधिक उत्कृष्ट स्थिति में, उत्कर्ष में अगर कोई दिख दिया जाता है, तो फिर वही भगवान है। इसका मतलब हम जो पहले वाले को भगवान मान रहे थे वो भगवान है ही नहीं, फिर जो भी सबसे बड़ा है वही भगवान है। अगर कोई अतिशयी होगा भी तो वही भगवान होगा दरअसल। फिर हम किसी और को भगवान माने बैठे थे, इसका मतलब गलत व्यक्ति को। इसलिए कह रहे हैं तस्मात् यत्र काष्ठा प्राप्ति ही ऐश्वर्यस्य स ईश्वरः। इसलिए जहाँ ऐश्वर्य की, संपत्ति की, आनंद की, दुखों से रहितता की काष्ठा प्राप्ति है, काष्ठा प्राप्ति अर्थात अंतिम सीमा है, जहाँ पर ऐश्वर्य की, संपत्ति की अंतिम सीमा है, उत्कृष्टता की अंतिम सीमा है, बस वही तो ईश्वर है। उससे अधिक और कोई सुखी, आनंदित, संपन्न, ऐश्वर्यशाली नहीं हो सकता। और कह रहे हैं अगर, अगर कोई होगा भी तो फिर वही ईश्वर होगा।
वो और कोई नहीं हो सकता, वो भगवान ही होगा स्वयं में। यानी जिसको कहते हैं ना कि भाई भगवान को अगर कोई हरा सकता है, भगवान जैसा अगर कोई है तो वो सीधे भगवान ही है और कोई नहीं। भगवान को अगर कोई चुनौती दे सकता है तो वो केवल भगवान है। यानी कि भगवान से बड़ा कोई नहीं है, उससे बड़ा कोई हो सकता है तो वो भगवान ही है स्वयं, और कोई नहीं। कुछ पंक्तियाँ आगे भी हैं जिसमें ऋषि वेदव्यास जी और इस प्रकरण को अच्छे से समझाएँगे, वो हम कल पढ़ेंगे। आज के प्रकरण में आप में से जिन जिन लोगों का कोई भी प्रश्न हो, आप कृपया अपना हाथ उठाइए और आप अपना प्रश्न रख सकते हैं।